Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू के लिए सामाजिक विज्ञान के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें दोस्तों अपने दो मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। अगर आपने दो मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा REET Level 2 सामाजिक विज्ञान मॉडल पेपर के नाम से, वहाँ फोल्डर मिल जाएगा, तो आप वहाँ जाके पिछले दो मॉडल पेपर हैं वो देख सकते हैं। आज अपना इसमें तीसरा नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, इसमें टोटल 150 प्रश्न शामिल किए जाते हैं इस मॉडल पेपर में, ठीक है। दोस्तों, रही बात, कोई बोल रहा था कि पंजाबी लैंग्वेज शामिल करो, कोई बोल रहा था इंग्लिश लैंग्वेज शामिल करो, तो दोस्तों बात यह है कि 120 प्रश्न तक आप चाहे आप पंजाबी से दें चाहे आप इंग्लिश से दें, ठीक है दोस्तों, आपको 120 प्रश्न तक तो टेस्ट देना ही है। आगे दोस्तों संस्कृत भाषा चूज की गई है। मैं आपको फिर से एक बार बता देता हूं, सबसे पहले सामाजिक विज्ञान के 60 प्रश्न होंगे, फिर 30 प्रश्न बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र के होंगे, फिर 30 प्रश्न दोस्तों हिंदी के होंगे, यानी कि 60 और 60 कितने हो गए 120। फिर दोस्तों 30 प्रश्न है वो संस्कृत भाषा के लिए गए हैं। अगर आप इंग्लिश की देना चाहते हैं तो आप इंग्लिश की दे दीजिए, बाद में मैं अलग से इंग्लिश करवा दूंगा, ओनली फॉर इंग्लिश के करवाऊंगा 30 प्रश्न बाद में, ठीक है। तो 120 तक तो सभी को देना है टेस्ट। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करना है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न इसमें देखिए, महान शुष्क मरुस्थल राजस्थान के किन जिलों में मुख्यतः विस्तृत है? यानी कि दोस्तों शुष्क मरुस्थल है वो राजस्थान के कौन-कौन से जिलों में फैला हुआ है मुख्यतः? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है, देखिए चार जिले ही मेन हैं इसमें, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर, ठीक है। इन चार जिलों में मुख्यतः ये जो शुष्क मरुस्थल है ये फैला हुआ है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन सी फसल का सर्वाधिक विकास रात्रि में होता है? तो रात्रि में दोस्तों कौन सी फसल का सर्वाधिक विकास होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मक्के का, यानी कि मक्का की जो फसल है इसका सर्वाधिक विकास रात्रि में होता है। नेक्स्ट है, राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड द्वारा संचालित जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान है। राजस्थान राज्य खनिज विकास निगम लिमिटेड द्वारा संचालित जिप्सम उत्पादन की सबसे बड़ी खान है, तो वो कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बिमरासर। कौन सी है? बिमरासर। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा जल संरक्षण का स्रोत नहीं है? जल संरक्षण का स्रोत दोस्तों इसमें देखिए नाड़ी, झालरा, टोबा, तोरणा, ठीक है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तोरणा है, ये जल संरक्षण का स्रोत नहीं है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर।
पांच नंबर प्रश्न है, स्वर्णिम त्रिकोण पर्यटन के अंतर्गत आते हैं। स्वर्णिम त्रिकोण पर्यटन के अंतर्गत आते हैं तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दिल्ली, जयपुर, आगरा। ये स्वर्णिम त्रिकोण के, के अंतर्गत आता है, तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पृथ्वी के आंतरिक भाग का औसत घनत्व कितना है? तो पृथ्वी के आंतरिक भाग का औसत घनत्व कितना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है 11 से 13.5 ग्राम घन सेमी। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, टेलर घाटी स्थित है, तो टेलर घाटी कहाँ पर स्थित है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है टेलर घाटी। बी नंबर, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, माउंट एटेना है, तो क्या है माउंट एटेना? तो दोस्तों ये एक ज्वालामुखी है। क्या है? ज्वालामुखी है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है नाइन नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल में सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? दोस्तों निम्न में से कौन सा वृक्ष समुद्र तल में सर्वाधिक ऊंचाई पर पाया जाता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा? तो देवदार वृक्ष। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है दस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो दोस्तों वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में विद्यमान अक्रिय गैस कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों ऑर्गन। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का ढांचा कितने स्तरीय है? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम का ढांचा कितने स्तरीय है? तो ये दोस्तों त्रिस्तरीय है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, भारत में खनिजों की दृष्टि से सबसे निर्धन क्षेत्र है, यानी कि सबसे निर्धन क्षेत्र है वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें छोटा नागपुर का पठार। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, संकोश बहुउद्देशीय परियोजना किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? संकोश बहुउद्देशीय परियोजना किन दो देशों की संयुक्त परियोजना है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है भारत और भूटान की ये संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट है, कोपेन के जलवायु विभाजन के अनुसार भारत के किस भाग में लघु गर्म मानसून जलवायु पाई जाती है? कोपेन के जलवायु विभाजन के अनुसार भारत के किस भाग में लघु गर्म मानसून जलवायु पाई जाती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें दक्षिण पश्चिमी तट। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मुंबई से गोवा तक पश्चिमी तट को किस नाम से जानते हैं?
मुंबई से गोवा तक के पश्चिमी तट को किस नाम से जानते हैं? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों इसमें कोंकण तट के नाम से जानते हैं। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है सोलह नंबर का प्रश्न है, महासागरीय क्षेत्रों में सर्वाधिक वाष्पीकरण पाया जाता है। महासागरीय क्षेत्रों में सर्वाधिक वाष्पीकरण पाया जाता है तो दोस्तों ये 10 डिग्री उत्तरी व दक्षिणी अक्षांशों के मध्य ये सर्वाधिक वाष्पीकरण पाया जाता है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए दोस्तों शुरुआती जो अपने 60 प्रश्न है वो सामाजिक विज्ञान के होंगे, ठीक है, तो आपको ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, निम्न में से बॉक्साइट की प्रमुख खान है। तो दोस्तों बॉक्साइट की प्रमुख खान है वो कौन सी है? तो वो है दोस्तों लोहारदगा। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऊर्जा कौन सी सूची का विषय है? ऊर्जा कौन सी सूची का विषय है? तो वो दोस्तों समवर्ती सूची का विषय है ऊर्जा। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शीर्ष मक्का उत्पादन करने वाले राज्य हैं। शीर्ष मक्का उत्पादन करने वाले राज्य हैं तो वो हैं दोस्तों आंध्र प्रदेश और कर्नाटक, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बीस नंबर प्रश्न है, जीडीपी के सॉरी जीडीपी में उद्योग कौन से क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? जीडीपी में उद्योग कौन से क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों द्वितीयक क्षेत्र में उद्योग आते हैं। नेक्स्ट है, ज्योतिबा फूले निम्न में से किससे संबंधित थे? ज्योतिबा फूले निम्न में से किससे संबंधित थे? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जाति विरोधी आंदोलन से संबंधित थे ज्योतिबा फूले, ठीक है, तो डी डी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाईस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों गुप्त युग में दैनिक आवश्यकताओं की वस्तुएं उपलब्ध थी। गुप्त युग में दैनिक आवश्यकताओं की वस्तुएं उपलब्ध थी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है कौड़ियों में, ठीक है, तो इसमें कौड़ियों में वस्तुएं उपलब्ध थी, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, गुप्त युग में किस वस्तु के निर्माण में भारत यूरोप से आगे था? गुप्त युग में किस वस्तु के निर्माण में भारत यूरोप से आगे था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें विशाल जलयान, ठीक है, तो इसमें विशाल जलयान के निर्माण में भारत है वो यूरोप से आगे था। नेक्स्ट है, चौबीस नंबर प्रश्न है, दस हजार जाट महिलाओं का नेतृत्व कटराथल गांव सीकर में किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों किशोरी देवी ने ये जाट महिलाओं का नेतृत्व किया था कटराथल सीकर के अंदर, ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान का एकमात्र क्रांतिकारी जो पकड़ा नहीं गया। राजस्थान का एकमात्र क्रांतिकारी जो पकड़ा नहीं गया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन? तो वो है जोरावर सिंह। इन्होंने दोस्तों अपना नाम भी बदल लिया था बाद में, ठीक है, और फिर दोस्तों इनकी बीमारी की वजह से इनकी मृत्यु हो गई थी। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लप्पा लप्पी किरण बागड़ी गोटे के प्रकार कहाँ के प्रसिद्ध है? लप्पा लप्पी किरण बागड़ी गोटे के प्रकार कहाँ के प्रसिद्ध हैं? तो ये प्रसिद्ध हैं दोस्तों कहाँ के? नीम का थाना के। ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शाहजहां ने किस राजपूत शासक को मिर्जा की उपाधि प्रदान की थी? शाहजहां ने किस राजपूत शासक को मिर्जा की उपाधि प्रदान की थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों जयसिंह प्रथम ने। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नारी वाहिनी नारी वाहिनी नामक संगठन का निर्माण किस आंदोलन के दौरान किया गया? नारी वाहिनी नामक संगठन का निर्माण किस आंदोलन के दौरान किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों तेभागा आंदोलन। तेभागा आंदोलन के दौरान ये किया गया। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बाघ डंका शाह के नाम से कौन प्रसिद्ध हुआ? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में बाघ डंका शाह के नाम से कौन प्रसिद्ध हुआ? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मौलवी अहमदुल्ला शाह। मौलवी अहमदुल्ला शाह, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। तीस नंबर प्रश्न है, रामायण का तमिल भाषा में पहली बार अनुवाद किसने किया? तो किसने किया? तो दोस्तों कंबन ने पहली बार दोस्तों तमिल भाषा में रामायण का अनुवाद किया था। ठीक है, याद रखना आपको कंबन, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, वैदिक कालीन संस्कृति का भारतीय समाज को प्रमुख then है। तो दोस्तों वैदिक कालीन संस्कृति का भारतीय समाज को प्रमुख then है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें प्राकृतिक देवी देवता। ठीक है, तो ये अपने को वैदिक कालीन से ही मिले हैं, तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए बत्तीस नंबर प्रश्न है, औरंगजेब के उस वजीर का नाम बताइए जो इकतीस वर्षों तक लगातार इस पद पर रहा। तो दोस्तों औरंगजेब के उस वजीर का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है असद खां। कौन था? असद खां। लगातार इकतीस वर्षों तक वो दोस्तों वजीर के पद पर रहा था। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है तैंतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दक्षिण भारत के इतिहास में वह कौन केवल मात्र राजनीतिक शक्ति थी? दोबारा देखिए, दक्षिण भारत के इतिहास में वह कौन केवल मात्र राजनीतिक शक्ति थी जिसने समुद्र पार देशों के विरुद्ध सफल नौसैनिक अभियान किए? तो दोस्तों वो कौन थी, कौन सा दोस्तों वंश था वो? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें चोल वंश। ठीक है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है देखिए आगे, चोलों का शाही निशान क्या था? तो दोस्तों चोलों का शाही निशान क्या था? तो वो था दोस्तों बाघ। क्या क्या था? बाघ। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर।
नेक्स्ट आगे देखिए दोस्तों पैंतीस नंबर प्रश्न, स्कंदगुप्त का आदर्श वाक्य था। तो दोस्तों स्कंदगुप्त का आदर्श वाक्य क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों समग्र अवनी विजय, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शून्य का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों शून्य का आविष्कार किया था किसने? तो दोस्तों किसी अज्ञात भारतीय ने शून्य का आविष्कार किया था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों सी नंबर का ऑप्शन, ठीक है, छत्तीस का सी। नेक्स्ट है सैंतीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए तुगलक वंश के उस सुल्तान का नाम बताइए जो मध्यकालीन सभी सुल्तानों में सर्वाधिक शिक्षित, विद्वान एवं योग्य व्यक्ति था। तो दोस्तों अपने को बताना है कि तुगलक वंश का वह सुल्तान कौन है जो दोस्तों सभी सुल्तानों में सर्वाधिक शिक्षित था, विद्वान था और योग्य भी था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मोहम्मद तुगलक है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बाराबाई परिषद का संबंध निम्न में से किससे है? बाराबाई परिषद का संबंध निम्न में से किससे है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों मराठा से, ये नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, अठारह सौ इक्यानवे के एज ऑफ कंसेंट अधिनियम ने, अठारह सौ इक्यानवे के एज ऑफ कंसेंट अधिनियम में, अधिनियम ने दोस्तों क्या किया? तो दोस्तों विवाह की उम्र को बढ़वाया था, ठीक है। अठारह सौ इक्यानवे के एज ऑफ कंसेंट अधिनियम ने विवाह की उम्र को बढ़वाया था, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सोजी की माता किसे माना जाता है? तो दोस्तों सोजी की माता किसे माना जाता है? तो ये माना जाता है दोस्तों पार्वती माता को, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, देखिए यहाँ पे राजस्थान सॉरी पंचायती राज का शुभारंभ 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के किस जिले में किया गया था? तो पंचायती राज की शुरुआत है वो राजस्थान के नागौर जिले के बगदरी गांव में दोस्तों 2 अक्टूबर पंद्रह सौ उनसठ को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा शुभारंभ किया गया था, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है नागौर, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता किसे कहा जाता है? स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जन्मदाता कहा जाता है। नेक्स्ट है तियालीस नंबर प्रश्न है, निम्न में से बताइए तीसरा मूल कर्तव्य कौन सा है? निम्न में से बताइए तीसरा मूल कर्तव्य कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है तीसरा मूल कर्तव्य कौन सा है?
तो वो है वन, झील, नदी और वन्य जीव की रक्षा। यह है दोस्तों तीसरा मूल कर्तव्य। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए मूल कर्तव्य भी आपको याद रखने पड़ेंगे, ठीक है। तो दोस्तों गलत है ये, ठीक है, आप ऐसे मत समझ लेना जो मैं बोलूँ वो सही है, खुद अपना दिमाग भी लगाओ तो दोस्तों थोड़ा सा। यहाँ पे तीसरा मूल कर्तव्य पूछा है तो तीसरा मूल कर्तव्य है देश की एकता अखंडता की रक्षा। यह है दोस्तों तीसरा मूल कर्तव्य, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, देश में अब तक तीन सौ बावन का कितनी बार प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों यहाँ पे जो तीन सौ बावन, आर्टिकल तीन सौ बावन की बात हो रही है यहाँ पे, तो आर्टिकल तीन सौ बावन का अभी तक कितनी बार प्रयोग हुआ है? तो दोस्तों तीन सौ साठ जो राष्ट्रीय आपातकाल है उसका तो दोस्तों अभी तक एक बार भी प्रयोग नहीं हुआ है, लेकिन तीन सौ बावन का दोस्तों इसमें प्रयोग हो चुका है तीन बार। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों का कार्यकाल होता है। उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों का कार्यकाल होता है तो कितने वर्ष का होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बासठ वर्ष की आयु का इसमें कार्यकाल रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भाषा का संबंध संविधान की किस अनुसूची से है? तो भाषा कौन सी अनुसूची में है? तो आठवीं अनुसूची में है दोस्तों भाषा, ठीक है, बाईस भाषा है आठवीं अनुसूची में, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, साइबर क्राइम किस सूची का विषय है? साइबर क्राइम किस सूची का विषय है? तो ये दोस्तों अवशिष्ट सूची का विषय है साइबर क्राइम। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पूर्ण स्वराज का नारा दिया गया, तो दोस्तों किसके द्वारा पूर्ण स्वराज का नारा दिया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दोस्तों ये पूर्ण स्वराज का नारा दिया गया। नेक्स्ट है उनचास नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम को दासता का घोषणा पत्र किसके द्वारा कहा गया? तो दोस्तों उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम को दासता का घोषणा पत्र किसके द्वारा कहा गया? तो इसका प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा ये कहा गया था। नेक्स्ट है पचास नंबर प्रश्न है, नदी जल विवादों का निदान निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? तो ये द्वारा किसके द्वारा किया जाता है? तो नदी जल बोर्ड द्वारा दोस्तों ये विवादों का निपटारा किया जाता है। जैसे दो देशों, सॉरी, दो राज्यों के मध्य नदी के जल को बंटवारे के लेकर दोस्तों पंगा हो ही जाता है, यानी कि विवाद हो ही जाता है, और फिर उसका निपटारा कौन करता है? तो नदी जल बोर्ड करता है, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पाठ्य पुस्तक विधि को माना जाता है, तो दोस्तों कौन सी विधि माना जाता है पाठ्य पुस्तक विधि को? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों पारंपरिक विधि माना जाता है पाठ्यपुस्तक विधि को। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्राय व्याख्या विधि है, तो प्राय व्याख्या विधि है तो वो कौन सी है? तो वो है अध्यापक केंद्रित विधि है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भ्रमण विधि सामाजिक विज्ञान शिक्षण की उत्तम विधि कही जाती है क्योंकि यह है। भ्रमण विधि सामाजिक विज्ञान शिक्षण की उत्तम विधि कही जाती है क्योंकि यह है, क्या है? तो दोस्तों यह सामाजिक विकास के लिए श्रेष्ठ है, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सामाजिक अध्ययन की सबसे प्रभावी शिक्षण विधि है, तो सबसे प्रभावी शिक्षण विधि कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें नाटक विधि। कौन सी है? नाटक विधि है, वो सबसे प्रभावी शिक्षण विधि है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, योजना विधि पद्धति को शिक्षण पद्धति के रूप में प्रतिपादित किया। योजना विधि पद्धति को शिक्षण पद्धति के रूप में प्रतिपादित किया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें किलपैट्रिक के द्वारा, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, छप्पन नंबर प्रश्न है, वह कौन सी शिक्षण विधि है जो पूर्णतः मानसिक सक्रियता पर ही सफल हो सकती है? वह कौन सी विधि है जो पूर्णतः मानसिक सक्रियता पर ही सफल हो सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें समस्या समाधान विधि। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी विधि के विचारक जॉन ड्यूवी हैं? निम्न में से कौन सी विधि के विचारक जॉन ड्यूवी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें कौन सा? तो वो है योजना विधि। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, योजना विधि का दोष है, तो दोस्तों योजना विधि का दोष क्या है? तो वो है यह अत्यंत खर्चीली है। ठीक है, तो ये भी आपको इसमें याद रखना है, योजना विधि है ये अत्यंत खर्चीली है। ठीक है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। 59 नंबर प्रश्न है, वह विधि जिसमें एक अच्छी योजना के साथ कई छोटे-छोटे कार्य निकल आते हैं तथा उनके माध्यम से विविध विषयों का अध्ययन हो सकता है कहलाता है। तो दोस्तों ये क्या कहलाता है? ये कहलाता है दोस्तों इकाई शिक्षण विधि। क्या कहलाता है? इकाई शिक्षण विधि। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, 60 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए अध्यापन हेतु किसी विधि का चयन करते समय शिक्षार्थियों की दृष्टि से जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु ध्यान में रखना आवश्यक है वह है। अध्यापन हेतु किसी विधि का चयन करते समय शिक्षार्थियों की दृष्टि से जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण बिंदु है वो कौन सा है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कौन सा? वो है शिक्षार्थियों की शारीरिक एवं मानसिक परिपक्वता। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये दोस्तों 60 प्रश्न तो अपन ने किसके कर लिए, सामाजिक विज्ञान के अपन ने 60 प्रश्न है वो कंप्लीट कर लिए हैं। दोस्तों अब अपन 30 प्रश्न है वो बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र के करेंगे। दोस्तों पहले इन दोनों प्रश्नों को पढ़ लो, तब तक मैं पानी पी लेता हूँ। ठीक है, तो जब तक पढ़ो इनको, जब तक मैं पानी पी लेता हूँ एक बार। हाँ तो दोस्तों देखो इसमें इकसठ नंबर प्रश्न है बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र का। किसके द्वारा विकास का प्रथम वैज्ञानिक वितरण प्रस्तुत किया गया? किसके द्वारा विकास का प्रथम वैज्ञानिक वितरण प्रस्तुत किया गया? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों पेस्टालॉजी के द्वारा। ठीक है, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शिशु में जन्म के समय कौन सा संवेग स्थित होता है? शिशु में जन्म के समय कौन सा संवेग स्थित होता है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भय व प्रेम। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। तिरसठ नंबर प्रश्न है, सामाजिक विकास को किशोरावस्था में प्रभावित करने वाले घटक हैं। सामाजिक विकास को किशोरावस्था में प्रभावित करने वाले घटक हैं तो वो कौन से हैं? तो वो है दोस्तों समुदाय। ठीक है, तो बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए चौसठ नंबर प्रश्न है, अनुबंधन से तात्पर्य है। तो अनुबंधन से क्या तात्पर्य है? तो साहचर्य स्थापित होना, ये है दोस्तों अनुबंधन से तात्पर्य। नेक्स्ट है पैंसठ नंबर प्रश्न है, किस सन में थॉर्नडाइक ने सीखने के तीन नियम प्रस्तुत किए थे? किस सन में थॉर्नडाइक ने सीखने के तीन नियम प्रस्तुत किए थे? तो राइट आंसर हो जाएगा वो है उन्नीस सौ तेरह में, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किसके द्वारा मानवतावादी अधिगम सिद्धांत प्रतिपादित किया गया? किसके द्वारा मानवतावादी अधिगम सिद्धांत प्रतिपादित किया गया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मेस्लो ने। तो सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, गत्यात्मक क्रियाओं से संबंधित क्षेत्र है। गत्यात्मक क्रियाओं से संबंधित क्षेत्र है तो वो है दोस्तों क्रियात्मक, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, किस वर्ष में बेकन व एलेन ने निर्मितवादी मॉडल प्रस्तुत किया? किस वर्ष में बेकन व एलेन ने निर्मितवादी मॉडल प्रस्तुत किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्नीस सौ चौरानवे में, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मनोविज्ञान में प्रेरणा के स्रोत होते हैं। मनोविज्ञान में प्रेरणा के स्रोत होते हैं तो ये होते हैं दोस्तों प्रेरक भी होते हैं, चालक भी होते हैं, उद्दीपन भी होते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बुद्धि एवं शारीरिक भिन्नता में किस प्रकार की विभिन्नता है? बुद्धि एवं शारीरिक भिन्नता में किस प्रकार की विभिन्नता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है भौतिक विभिन्नता, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है इकहत्तर नंबर प्रश्न है, किस व्यक्ति द्वारा मैथमेटिक्स अभिकर्मित अनुदेशन प्रतिपादित की गई? किस व्यक्ति द्वारा मैथमेटिक्स अभिकर्मित अनुदेशन प्रतिपादित की गई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों गिलबर्ट, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, शारीरिक गुणों के आधार पर व्यक्तित्व को शेल्डन ने किस दो किन भागों में बांटा गया? शारीरिक गुणों के आधार पर व्यक्तित्व को शेल्डन ने किन भागों में बांटा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें वो है लंबाकार व कोमल, कोमल व गोलाकार, गोलाकार व आयताकार। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ये सभी, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सिगमंड फ्रायड किसके जन्मदाता थे? तो दोस्तों सिगमंड फ्रायड किसके जन्मदाता थे? तो ये थे दोस्तों मनोविश्लेषणात्मक के जन्मदाता थे, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस पद्धति से हकलाने की समस्या दूर की जा सकती है? तो कौन सी पद्धति से हकलाने की समस्या दूर की जा सकती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रवर्धित वाक से ये हकलाने की समस्या दूर की जा सकती है, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है पिचहत्तर नंबर प्रश्न है, सर्वप्रथम मानसिक परीक्षण शब्द का प्रयोग किसने किया? सर्वप्रथम मानसिक परीक्षण शब्द का प्रयोग किसने किया? तो ये किया दोस्तों किसके द्वारा? तो केटल के द्वारा ये किया गया। नेक्स्ट है, व्यक्तिक भिन्नता की अवधारणा के जनक कौन है? व्यक्तिक भिन्नता की अवधारणा के जनक कौन है? तो वो है दोस्तों इसमें गाल्टन, सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, शिक्षण प्रक्रिया में किसको शामिल किया जा, जाता है? शिक्षण प्रक्रिया में किसको शामिल किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका वो है विद्यार्थी सम्यक व पाठ्यक्रम को, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। दोस्तों एक चीज याद रखना कि जैसे ही मैं प्रश्न पढ़ता हूं आपको दोस्तों प्रश्न को सुनना, सुनने के बाद में दोस्तों आपको ऑप्शन के ऊपर आपकी नजरें जानी चाहिए कि ऑप्शन में कौन सा उत्तर होगा, और जल्दी से दोस्तों मन में सोच लिया करो कि हाँ इस प्रश्न का उत्तर बी नंबर का ऑप्शन है या ए नंबर का ऑप्शन है, कोई सा भी ऑप्शन हो मन में सोच लेना, फिर मैं उत्तर बताऊंगा, फिर आपको पता लग जाएगा लग जाएगा कि हाँ मेरा ये प्रश्न गलत हो गया। इससे आपकी तैयारी का आकलन पता लगेगा आपको कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं। ठीक है, आगे देखिए, निर्मितवादी मॉडल एलेन व बेकन ने कब दिया था?
सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है उन्नीस सौ चौरानवे में, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मूल रूप से संवेगों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो संवेगों को दोस्तों कितने भागों में? तो दो भागों में बांटा जा सकता है। नेक्स्ट है, औसत बालकों से एक विशिष्ट बालक होता है। औसत बालकों से एक विशिष्ट बालक होता है तो वो है दोस्तों धनात्मक व ऋणात्मक कैसे भी हो सकता है, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है इक्यासी नंबर प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम कार्य दिवस होते हैं। प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम कार्य दिवस होते हैं तो ये होते हैं दोस्तों 200। नेक्स्ट है, निम्न में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू नहीं है। निम्न में से शिक्षा का अधिकार अधिनियम लागू नहीं है, तो दोस्तों किस पर यह लागू नहीं है शिक्षा का अधिकार अधिनियम? तो वो है दोस्तों इसमें 14 से 18 वर्ष की आयु के बच्चों पर दोस्तों ये आ, लागू नहीं है शिक्षा का अधिकार अधिनियम। ये दोस्तों 6 से 14 वर्ष की आयु तक इसमें शामिल किया गया है, ठीक है। तो 14 से 18 इसमें है ही नहीं, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, वर्णन के अनुसार बुद्धि के प्रकारों में नहीं है। वर्णन के अनुसार बुद्धि के प्रकारों में नहीं है, तो क्या नहीं है? तो वो है इसमें दोस्तों सामाजिक, इसमें नहीं है। नेक्स्ट है, निम्न में से अभिप्रेरणा के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? अभिप्रेरणा के लिए कौन से शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो ये किया जाता है दोस्तों आवश्यकता का प्रयोग किया जाता है इसमें। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, बालक परीक्षा में कम अंक आने की वजह से विद्यालय छोड़ देता है। बालक के इस व्यवहार के लिए कौन सा कारक जिम्मेदार है? बालक परीक्षा में कम अंक आने की वजह से विद्यालय छोड़ देता है, बालक के इस व्यवहार के लिए कौन सा कारक जिम्मेदार है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों भगनासा, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से किसमें ज्ञानात्मक प्रक्रिया है? तो ज्ञानात्मक प्रक्रिया किसमें है? तो वो है दोस्तों इसमें किसमें? तो चिंतन में है, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 87 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए दोस्तों त्रितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक हैं। त्रितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक हैं तो वो दोस्तों कौन है? तो वो है कौन? तो स्पीयरमैन है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए अट्ठासी नंबर प्रश्न है, कक्षा में बालकों को अभिप्रेरित करने की विधि कौन सी है? कक्षा में बालकों को अभिप्रेरित करने की विधि कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सी? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों प्रशंसा व आलोचना का प्रयोग, पुरस्कार व दंड का प्रयोग, शिक्षण की प्रभावशाली विधियों का प्रयोग। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, जो व्यवहार बार बार दोहराए जाने से स्वचालित हो जाता है उसे क्या कहते हैं? जो व्यवहार बार बार दोहराए जाने की बार बार दोहराए जाने से स्वचालित हो जाता है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोस्तों क्या, तो आदत बोलते हैं उसको। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, प्रतिभाशाली बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है? प्रतिभाशाली बालकों के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विधि कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सी, तो वो है प्रायोजना विधि। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों, ये अपन ने जो तीस प्रश्न यानी कि साठ से लेके दोस्तों ये नब्बे तक प्रश्न है, ये अपन ने बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र के किए हैं। अब अपन तीस प्रश्न है वो हिंदी भाषा के देखेंगे दोस्तों, ठीक है। और हिंदी भाषा में दोस्तों अपन इक्यानवे से पिचानवे प्रश्न तक दोस्तों इसमें अपठित गद्यांश के प्रश्नों का उत्तर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे अपन डायरेक्ट चलते हैं, अपन को क्या करना है, गद्यांश पढ़ के आप डायरेक्ट चलो। अगर व्याकरण से संबंधित प्रश्न है तो आपको दोस्तों इसमें गद्यांश पढ़ने में आपको टाइम वेस्ट करना ही नहीं चाहिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए अभ्यास शब्द का संधि विच्छेद होगा। इक्यानवे नंबर प्रश्न है, अभ्यास शब्द का संधि विच्छेद होगा तो वो है दोस्तों अभी प्लस आस, ठीक है। तो इसमें दोस्तों सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, इसमें देखिए दुष्कर शब्द में समास है, तो दोस्तों दुष्कर शब्द में कौन सा समास है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा है, तो वो है अव्ययीभाव समास है इसमें। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। यह आपने यण संधि का प्रयोग देखा होगा अभ्यास के अंदर, य व र ल, ठीक है, य र ल व के आगे अगर आधा कटा हुआ अक्षर आ जाए तो दोस्तों उसमें यण संधि का प्रयोग होता है, ये भी आपको इसमें याद रखना होगा। बारानवे का सही उत्तर हो जाएगा अव्ययीभाव समास। तिरानवे नंबर प्रश्न है, पत्थर शब्द है, तो दोस्तों ये पत्थर शब्द है, ये कौन सा शब्द है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है तद्भव शब्द है दोस्तों ये पत्थर। नेक्स्ट है, विद्वान का पर्यायवाची नहीं है, तो दोस्तों विद्वान का पर्यायवाची पूछा गया है तो वो है घिसना, घिसना है, ये विद्वान का पर्यायवाची नहीं है। सुधी कोविद मनीषी ये विद्वान के पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, स्मरण शब्द का विलोम होगा, तो दोस्तों स्मरण शब्द का विलोम है ये क्या होगा, तो वो है विस्मरण। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। अभी देखिए यहाँ पे छियानवे से सौ प्रश्न तक अपठित गद्यांश में से अपने को उत्तर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डायरेक्ट चलते हैं अपन, ये तो आपको पढ़ना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो काफ़ी बड़ा है, इसको दोस्तों चलो पढ़ देते हैं, क्या पता आपको आदत पड़ जाए और एक दो नंबर बच जाए आपके। देखिए, प्रसिद्ध कवयित्री सुभद्रा कुमारी चौहान के जीवन से संबंधित इस स्मरण की लेखिका महादेवी वर्मा है। लेखिका बताती है कि सुभद्रा जी जब सातवीं कक्षा में पढ़ती थी तब से लेखिका का उनका परिचय था। उस समय लेखिका पांचवी से सॉरी उस समय लेखिका पांचवी में उसी विद्यालय में पढ़ती थी। कविता रचना की ओर उनका झुकाव प्रारंभ से ही था। जब सुभद्रा जी आठवीं कक्षा की विद्यार्थिनी थी तो उनका विवाह स्वतंत्रता सेनानी लक्ष्मण सिंह के साथ हो गया था। उनका विवाह जीवन घर से लेकर कारागार तक अनेक परेशानियों के साथ में चलता रहा। वे दोनों पति पत्नी जेल में होते तो बड़े बच्चों को बाहर तथा छोटे बच्चों को जेल में अपने साथ रखना पड़ता था। आर्थिक दृष्टि से सुभद्रा जी के सामने कोई समस्या नहीं थी। वे श्रेष्ठ गृहिणी, आदर्श पत्नी और ममतामयी माँ थी। एक ओर वे वीर रस की कविताएं रचती थी तो दूसरी ओर व्यवहार में अति कोमल एवं उत्तेजना रहित थी। वे राजनीतिक जीवन में ही विद्रोहिणी नहीं रही, अपितु पारिवारिक जीवन में भी अपना विद्रोह नवीन सर्जन की ओर मोड़ने में सफल रही। इस कारण उन्होंने कन्यादान की परंपरा का विरोध कर बेटी का विवाह संपन्न भी कराया था। अब यहाँ पे देखिए, सर्जन का अर्थ क्या होता है? तो दोस्तों सर्जन का अर्थ होता है क्या? निर्माण। ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, कविता रचना को कविता रचना की ओर उनका झुकाव प्रारंभ से ही था। वाक्य में काल है, तो दोस्तों कौन सा काल है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें पूर्ण भूतकाल है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, समस्या शब्द में लिंग है, तो समस्या शब्द में लिंग है तो इसमें देखिए स्त्रीलिंग है इसमें, ठीक है, बेचारी समस्या। अगर पुल्लिंग आता है तो दोस्तों इसमें बेचारा जोड़ देना आगे, फिर मैच खाता है तो आप देख लेना, पुल्लिंग हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, लेखिका शब्द में वचन है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका राइट आंसर? वो है दोस्तों लेखिकाएं, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उन्होंने कन्यादान की परंपरा का विरोध कर बेटी का विवाह संपन्न कराया। वाक्य में काल कौन सा है? तो इसमें काल कौन सा है? तो वो है दोस्तों सामान्य भूतकाल है इसमें, तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, यदि हम गवाही दे तो काम न बन जाए, यदि हम गवाही दे दे तो काम न बन जाए, किस प्रकार का वाक्य है? तो ये वाक्य है दोस्तों कौन से प्रकार का? तो ये संकेतवाचक है, तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कौन सा मिश्र वाक्य है? मिश्र वाक्य दोस्तों वह कौन सा व्यक्ति है जिसने महात्मा गांधी का नाम न सुना हो? ये दोस्तों यहाँ पे क्या है? मिश्र वाक्य है, तो डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सरल वाक्य का प्रारूप नहीं है, तो सरल वाक्य का प्रारूप कौन सा नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें कृतपूरक। ये दोस्तों सरल वाक्य का प्रारूप नहीं है। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट 104 नंबर प्रश्न है, किस क्रमांक में मुहावरे के सामने उसका अर्थ सही अर्थ है? दोबारा देखिए, किस क्रमांक में मुहावरे के सामने उसका सही अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें उड़ती चिड़िया पहचानना, यानी कि कुशाग्र बुद्धि होना, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन। नेक्स्ट है 105 नंबर प्रश्न है, जैसे बहे बयार पीठ तक तेजी दीजिए। दोबारा देखिए, जैसी बहे बयार पीठ तक तेजी दीजिए, तेजी दीजिए, कहावत का अर्थ क्या है? तो इस कहावत का अर्थ हो जाएगा दोस्तों क्या है? तो सामान्य का रुख देखकर, सॉरी समय का रुख देखकर कार्य करना, यानी कि समय का रुख देखकर ही कार्य करना, ये इसका अर्थ है। नेक्स्ट है, आगमन विधि में छात्र अग्रसर होता है। आगमन विधि में छात्र अग्रसर होता है, तो ये होता है दोस्तों विशिष्ट से सामान्य की ओर अग्रसर होता है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सूक्ष्म शिक्षण तकनीक का पद नहीं है। सूक्ष्म शिक्षण तकनीक का पद नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है चर्चा सत्र है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 108 नंबर प्रश्न है, इकाई विधि के सोपान है। इकाई विधि के सोपान है तो वो है दोस्तों 5, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है 109 नंबर प्रश्न है, निम्नांकित में से पाठ योजना का अंग नहीं है। निम्नांकित में से पाठ योजना का अंग नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जांच कार्य, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सर्जन के अंतर्गत नहीं आता है, तो सर्जन के अंतर्गत क्या नहीं आता है? तो वो है प्रश्नों के उत्तर रटना। प्रश्नों के उत्तर रटना ये सर्जन के अंतर्गत नहीं आता है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लिखित परीक्षा द्वारा जिन उद्देश्यों का मूल्यांकन होता है वह है। लिखित परीक्षा के द्वारा जिन उद्देश्यों का मूल्यांकन होता है वह है, तो वह दोस्तों ज्ञान अवबोध कौशल ज्ञान उपयोग होता है, तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से किस विधि में छात्र काम करके सीखता है?
कौन सी विधि में छात्र काम करके सीखता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अन्वेषण विधि में। तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्न में से स्थूल से सूक्ष्म की ओर सिद्धांत है। निम्न में से स्थूल से सूक्ष्म की ओर सिद्धांत है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों आगमन विधि का। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है 114 नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी विधि छोटी कक्षाओं के लिए उपयोगी नहीं है? निम्न में से कौन सी विधि छोटी कक्षाओं के लिए उपयोगी नहीं है? तो वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है व्याख्या विधि। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, समवाय विधि प्रयुक्त होती है। समवाय विधि प्रयुक्त होती है तो ये दोस्तों व्याकरण शिक्षण में प्रयुक्त होती है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, वाचन दोषों को दूर करने की विधि नहीं है। वाचन दोषों को दूर करने की विधि नहीं है, तो वो है दोस्तों इसमें कौन सी, तो वो है अशुद्ध उच्चारण करना। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मूल्यांकन हेतु अपनाई जाने वाली प्रविधियां है। मूल्यांकन हेतु अपनाई जाने वाली प्रविधियां है, तो वो है दोस्तों इसमें अभिलेख व रेटिंग स्केल, अवलोकन व साक्षात्कार, प्रश्नावली व चेकलिस्ट। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, समवाय विधि प्रयुक्त होती है। तो दोस्तों समवाय विधि प्रयुक्त होती है तो ये दोस्तों व्याकरण शिक्षण में प्रयुक्त होती है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, डोल्टन विधि को किस नाम से पुकारते हैं? तो दोस्तों डोल्टन विधि को स्वाध्याय विधि के नाम से पुकारते हैं। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रयोगशाला विधि किस सिद्धांत पर आधारित है? प्रयोगशाला विधि किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह आधारित है दोस्तों करके सीखना विधि पर आधारित है। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। ये दोस्तों मैंने 120 प्रश्न करवा दिए हैं आपके कंप्लीट। अब दोस्तों आता है संस्कृत, ठीक है। मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि संस्कृत मुझे कम आती है, तो आपको खुद भी देखना है मेरे साथ साथ स्क्रीन के ऊपर। देखिए, रीतिवाचक अपव्यय पदम अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें सने सने, तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, विनियम अत्र उपसर्गा संधि, तो इसमें कौन सा उपसर्ग है विनियम में? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों वी प्लस नी उपसर्ग है इसमें, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, प्रारब्ध अत्र कह प्रत्यय है, तो इसमें प्रत्यय कौन सा है? तो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका, वो है इसमें कौन सा, तो कत प्रत्यय, कत प्रत्यय है, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इसमें देखो सहचार इत्यत्र कै संधि, तो इसमें कौन सी संधि है दोस्तों? तो वो है इसमें अनुस्वार परसरण, ठीक है, अनुसार प्रसरण, तो इसमें दोस्तों डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है 125 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए यत साधनम प्रयुक्तते तत् सहचार साधन भवति इत्यत्र सर्वनाम पदम अस्ति। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, वो है इसमें कौन सा, तो उभे, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है अनंत शास्त्रम बहुलाश्च सूक्ति पूरियत। तो ये दोस्तों यहाँ पे खाली स्थान में क्या आएगा, इस सूक्ति को पूरी करना है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों विद्या, तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है प्लुत कति मात्रिकम, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें त्रिमात्रिकम, ठीक है, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है य व र ल एते संति, य व र ल एते संति, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें स्पर्शा, ठीक है, इस स्पृष्टा, तो इसका ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है एक सौ उनतीस नंबर प्रश्न है प्रातः काले सूर्योदय भवति वाक्य शुद्ध कुरुत। तो दोस्तों इस वाक्य को शुद्ध करना है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है प्रातः काले सूर्योदय भवति, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है कवियों में कालिदास श्रेष्ठ है अनुवाद कुरुत, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इसमें उभो, यानी कि देखिए कविषु कालिदास श्रेष्ठ, कविना कालिदास श्रेष्ठ, कवो कालिदास श्रेष्ठ, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उभो, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आगे देखिए एक सौ इकतीस नंबर प्रश्न है, इसमें अब यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों एक सौ, ये आप यहाँ पे एक सौ इकतीस से एक सौ पैंतीस प्रश्न है, ये दोस्तों अधोलिखित पद्यांश से संबंधित है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए एक सौ इकतीस नंबर प्रश्न देखते हैं अपन डायरेक्ट ही। साधु असाधु योगे किम कारकम, तो इसमें कौन सा कारक है, इसमें कारक है दोस्तों अधिकरण कारकम, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें देखो अतो हर्षि इत्यस्ते संधि विच्छेदक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें अतः प्लस अहर्षि, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है वचः इति पदस्य विशेषण पदम अस्ति, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों कौन सा, तो सर्वे। नेक्स्ट है आगे देखिए पद्यांशे अस्मिन की छंद है, तो इसका बिल्कुल सही है वो है वंश ठीक है, वंशस्थ, तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, चार चक्षुष इत्यत्र कै समास है, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है बहुव्रीहि समास, ठीक है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, चतुर्षु कौशलेषु महत्वपूर्णम अस्ति, चतुर्षु कौशलेषु महत्वपूर्ण अस्ति, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है पठनम, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, कथा शिक्षणे कति कालांश भवेत्, कथा शिक्षणे कति कालांश भवेत्, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो वो है त्रय, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पारायण कृतक कथ्यते, पारायण कृतक कथ्यन कथ्यते, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पारायणिक, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगमन प्रतिमानस्य प्रवर्तक अस्ति, आगमन प्रतिमानस्य प्रवर्तक अस्ति, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों डॉक्टर वेस्ट महोदय है, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दल शिक्षण से आरंभ कुत्र अभवत, दल शिक्षण से आरंभ कुत्र अभवत, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों भारत देशे, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, पाठ्यक्रमे पठाना चयनम कृत्वा पाठ्येत इति का सिद्धांत है समर्थन करोति, तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों चयन विभाजन सिद्धांत है, तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उच्चारणे दोषः भवति, उच्चारणे दोषः भवति, तो इसमें बलाघात है, तो ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मौन वाचनम कति विद, मौन वाचनम कति विद, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों त्रिविध, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, दृश्य श्रव्योपकरणाना, दृश्य श्रव्योपकरणानां कृते राष्ट्रीय परिषद इति संस्थाया स्थापना जाता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों उन्नीस सौ छियासी। नेक्स्ट है, पाठ्य पुस्तकस्य आंतरिक पक्षे सिद्धांते आयाति, तो इसका बिल्कुल सही उत्तर है वो है रोचकता, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उपचारात्मक शिक्षणम भवति, तो बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है सरलात्मक, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, उपचारात्मक शिक्षणम भवति, सही उत्तर हो जाएगा इसका वो है दोस्तों इसमें छात्राणां त्रुटिना निवारणाय, छात्राणां व्यवहार परिवर्तनाय, छात्रेषु आत्मविश्वास जागरणाय, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्व सर्वेशा कृते, ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, वस्तुनिष्ठ परीक्षा भवति, तो दोस्तों वो है विश्वसनीय, बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है उपचारात्मक शिक्षणे भवन्ति, तो दोस्तों ये वाचनाभ्यास, ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है उपचारात्मक शिक्षणम निदानात्मक शिक्षणे आधारित भवति इति वाक्यम अस्ति, तो इसमें दोस्तों न जानीम, तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको दोस्तों 150 प्रश्न जो लेवल टू रीट भर्ती परीक्षा लेवल टू के लिए सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर था, जिसमें टोटल 150 प्रश्न आज अपने कंप्लीट हो चुके हैं। ये तीसरा नंबर का मॉडल पेपर था दोस्तों। अगर आपने पिछले दो मॉडल पेपर नहीं देखे हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा REET Level 2 सामाजिक अध्ययन मॉडल पेपर के नाम से, तो आप वहां जाके सारे के सारे मॉडल पेपर हैं वो देख सकते हैं। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।